सन 2000 में Barents Sea के नीचे मौजूद तल में से गोताखोरों द्वारा एक हैंड रिटन नोट निकाला गया और जब लोगों ने उस नोट को पढ़ा तो एक ऐसे दिल दहला देने वाली story सभी के सामने आई और वो नोट जिसने भी पढ़ा वो सभी के लिए एक बहुत बहुत बुरा सपना था। बट आप भी एक पेन पेपर पर लाइक बटन को ड्रॉ करके उसे दबा दें और उस पेपर को फोल्ड करके कहीं पर फेंक दें और जब वो किसी को मिलेगा तो वो भी किसी के लिए एक बुरा सपना होगा। सब्सक्राइब बटन के ऊपर भी क्लिक कर दें, कमेंट्स में पिक में लिख दें लेट्स डाइव इन. 12 अगस्त सन 2000 की सुबह सुबह रशिया से निकलकर 33 उसके सबसे बेस्ट नेवी के जहाज, लड़ाकू जहाज, वो सभी Barents Sea पर पहुंचे। असल में Barents Sea पूरे प्रशांत महासागर का 800 मील में घिरा हुआ एक क्षेत्र है जो लगभग साल के 12 महीने जमी हुई हालत में ही रहता है। और रशिया से निकलकर 33 जहाज जो यहाँ पर पहुंचे थे ये असल में अपनी वॉर गेम्स की प्रैक्टिस करने के लिए यहाँ पर आए थे, एक्सरसाइज वगैरह करने के लिए यहाँ पर आए थे, जिसका मतलब साफ था कि इन्हीं सबमरीन्स और जहाज में से किसी एक या दो को पर्टिकुलरली दुश्मन का निशाना माना जाएगा और उसके ऊपर बाकी के सभी के सभी जहाज, पूरा का पूरा फ्लीट इसके ऊपर हमला करेगा और ये सिनेरियो क्रिएट करेगा कि यहाँ पर एक युद्ध चल रहा है ताकि वो इस चीज़ की प्रैक्टिस कर सके। अब ऑब्वियसली ये जो हमला होने वाला था ये किसी असली मिसाइल या फिर असली टॉर्पीडो से नहीं किया जाने वाला था। इसके लिए वो लोग डर्ट्स को यूज करने वाले थे जिन्हें आज हम डमी मिसाइल्स के नाम से भी जानते हैं। इस पूरे युद्धाभ्यास के इंचार्ज होने वाले थे एडमिरल पोपोव नाम के ये व्यक्ति और इन्हीं के इशारे पर अब ये 33 जहाज एक दूसरे के ऊपर हमला करने वाले थे और ये प्रोसेस काफी लंबा जो आने वाले कई दिनों तक चलने वाला था। खैर सुबह 9 बजे यहां पर पहुंचते ही कुछ देर तक सभी को ब्रीफ करने के बाद एडमिरल ने अपने ही फ्लीट में मौजूद एक submarine को यह आदेश दिया कि तुम अपने टारगेट को लॉक करो और उसके ऊपर दो मिसाइल छोड़ो, जिसके बाद ये नकली युद्ध 33 जहाजों के बीच में शुरू हो चुका था। सभी एक दूसरे के ऊपर हमला कर रहे थे, सब कुछ परफेक्ट चल रहा था और अब लगभग अगला दिन आ चुका था, यानी कि 13 अगस्त 2000 की सुबह हो चुकी थी। 24 घंटों से ये नॉन स्टॉप 33 जहाज आपस में लड़ रहे थे और इसी दिन रशियन रिपोर्टर्स भी अपनी छोटे-छोटे जहाज लेकर इन लोगों के पास पहुंच चुके थे इनका इंटरव्यू लेने के लिए और ये पूछने के लिए कि आखिर उनका युद्धाभ्यास कैसा चल रहा है। और सभी रिपोर्टर्स एडमिरल के पास गए, उनका इंटरव्यू लेने लगे और उस इंटरव्यू में एडमिरल ने कह दिया कि हम पिछले 24 घंटों से अभ्यास कर रहे हैं और ये बहुत बहुत परफेक्ट चल रहा है और ये एक बहुत बड़ी सक्सेस हमारे लिए होने वाली है, रशिया के लिए होने वाली है। बट जैसे ये न्यूज वहां टीवी पर चलाई गई और जो टीवी पर लोग इनको देख रहे थे उनमें से इन जहाजों पर मौजूद क्रू मेंबर्स के घर वाले भी थे और उन घर वालों के बीच में एक अफवाह फैल गई कि ये युद्धाभ्यास कुछ ठीक नहीं चल रहा। अब ये अफवाह उनके बीच में किसने फैलाई ये आज तक पता नहीं चला, बट उन सभी के बीच में एक अफवाह फैल चुकी थी कि वहां पर युद्धाभ्यास ठीक नहीं चल रहा। उन 33 में से किसी एक शिप के साथ, किसी एक submarine या फिर एक शिप के साथ कुछ गड़बड़ हुई है और उसके ऊपर मौजूद लोग बिल्कुल खतरे में हैं। इन 33 जहाजों पर मौजूद सभी क्रू मेंबर्स के परिवार वालों ने वहां नेवल बेस पर जहां से 33 जहाज ये निकले थे इस समुद्र में आने के लिए, उस नेवल बेस के ऊपर फोन करने शुरू कर दिए जानकारी लेने के लिए कि आखिर ये जो अफवाह उड़ रही है, जो बातें चल रही हैं, इनमें कितनी सच्चाई है। और इतने सारे लोगों के एक साथ फोन आने की वजह से पूरे नेवल बेस के ऊपर अफरा तफरी मच गई कि आखिर ये बात किसने उड़ाई है कि वहां पर कोई एक्सीडेंट हुआ है या फिर वहां पर कुछ दिक्कत हुई है, हमें तो ऐसी कोई खबर नहीं मिली, उनको आखिर कैसे पता चल गया। खैर, इतने सारे फोन उठा उठाकर वहां पर सभी फोन ऑपरेटर्स जवाब देने लगे कि हमें नहीं पता कुछ भी, हमें खुद आपसे पता लग रहा है कि ऐसी कुछ कांड वहां पर हुआ है, बट हमारे पास अभी कोई जानकारी नहीं है, अगर हमारे पास होगी तो हम आपको सबसे पहले जरूर दे देंगे। जिसके बाद इन क्रू मेंबर्स के परिवार वालों ने रशियन मीडिया को एक जगह इकट्ठा कर लिया और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सभी र्यूमर्स के बारे में इन मीडिया वालों को बताया कि आखिर हमें क्या सुनने को मिल रहा है, एक बार आप जाकर वहां एक्चुअल में देख के आइए कि क्या सब कुछ ठीक है। जैसे ही मीडिया को ये चीज़ पता लगी, मीडिया अपनी छोटी छोटी नाव और जहाज लेकर सीधा एडमिरल पोपोव के उसी फ्लीट के पास पहुंचे और सीधा जाकर एडमिरल पोपोव से ही, जिसका पहले ही उन्होंने इंटरव्यू लिया था और उसके अंदर वो बहुत खुश दिखाई दे रहे थे, अब की बार मीडिया वाले उनसे सवाल कर रहे थे कि शहर के अंदर, देश के अंदर ये चीज़ें फैल रही हैं और आप इसका जवाब दीजिए। लेकिन एडमिरल पोपोव ने किसी भी तरीके से कोई भी जवाब देने से बिल्कुल मना कर दिया कि नहीं, मुझे खुद नहीं पता, आप ये क्या पूछ रहे हैं, हमारा तो युद्धाभ्यास एकदम ओके चल रहा है, आपको आखिर किसने बता दिया, सब कुछ परफेक्ट है, सब कुछ प्लान के अकॉर्डिंग चल रहा है, कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब जैसे ये वीडियो वहां मीडिया के अंदर फैली, सभी टीवी न्यूज चैनल्स के ऊपर चली और जो लोग, जो क्रू मेंबर्स के परिवार वाले उनको सुन रहे थे, बेशक उन सब के माइंड में एक बार तो शांति बैठ गई कि हाँ सब कुछ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, अब इसका इंचार्ज ही हमें बोल रहा है कि सब कुछ ठीक है तो हम क्यों ही इन अफवाहों के ऊपर विश्वास करें। बट सेम टाइम पर रशियन ऑफिशियल्स ने आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करी और उसमें बताया कि हाँ, उन 33 जहाज़ों में से एक submarine जिसका नाम Kursk है, वो एक्चुअल में उसके साथ कुछ टेक्निकल डिफिकल्टीज हो गई हैं और उस वजह से उसके स्टाफ ने उसको नीचे तल पर बैठा दिया है और कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, हम उनको खाना पहुंचा रहे हैं, पानी पहुंचा रहे हैं, हवा भी पहुंचा रहे हैं और जैसे वो टेक्निकल दिक्कतें दूर हो जाएंगी वापस वो चीज़ सरफेस पर आ जाएगी। अब Kursk नाम की उस submarine के अंदर जितने भी क्रू मेंबर्स बैठे हुए थे, उनके घर वालों ने जैसे ये चीज़ सुनी कि सरकार ने आकर ये सब कुछ बताया है कि उनके submarine के साथ ये सब कुछ हो गया है और उनके अंदर हमारे परिवार वाले फंसे हुए हैं, वो सभी के सभी परिवार वाले बहुत ज़्यादा पैनिक कर गए, उनको टेंशन होने लगी। लेकिन तब उनको ये चीज़ याद आई कि एक तो सरकार बोल रही है कि हाँ थोड़ी सी दिक्कतें हैं और ये जल्दी ही वापस सरफेस पर आ जाएगी और सब कुछ परफेक्टली चलेगा, और दूसरी बात उनको ये चीज़ भी अच्छे से पता थी कि Kursk उस टाइम की सबसे ज़्यादा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से बनाई गई वो submarine थी जिसके अंदर बहुत बहुत ज़्यादा आधुनिक तकनीक का इस्तेमाल किया गया था और ये सबसे महंगी submarine थी उस पूरे फ्लीट की। मतलब कि कोई अगर और डूब जाता जहाज उसके बारे में लोग चिंता करते, लेकिन अगर Kursk के साथ ये हुआ है लोगों को विश्वास था कि इसके साथ तो कोई भी दिक्कत हो ही नहीं सकती, इसके अंदर जो भी व्यक्ति मौजूद है वो पूरे तरीके से सेफ है। 14 अगस्त 2000 के पूरा दिन पूरे रशिया के अंदर न्यूज चैनल्स के ऊपर बस यही चलता रहा कि Kursk बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी, सरकार हमें बता रही है वो जल्दी ही वापस सरफेस पर आ जाएगी, उसके अंदर जितने भी लोग फंसे हुए हैं उन सभी को वापस बाहर निकाल लिया जाएगा, टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। बट पूरा दिन बीत जाने के बाद भी Kursk के अंदर मौजूद क्रू मेंबर्स के परिवार वालों को जब और कोई जानकारी, नई जानकारी सरकार की तरफ से या फिर एडमिरल पोपोव की तरफ से नहीं मिली, तो ऑब्वियसली उनके अंदर पैनिक आ गया कि आखिर क्या सच में Kursk के साथ कोई छोटी मोटी दिक्कत हुई है या फिर कुछ और बड़ा हुआ है। और इन सारे सवालों का जवाब अब 9 दिनों बाद यानी कि 12 तारीख को यह सारा अभ्यास शुरू किया गया था और उसके 9 दिनों बाद यानी कि 21 अगस्त 2000 के दिन पूरे देश को मिला, पूरी दुनिया को मिला, जब नॉर्वे की एक डाइवर्स की टीम फाइनली इस Kursk नाम की submarine तक पहुंची। उन्होंने एस्केप हैच के थ्रू इस submarine के अंदर दाखिल किया और अंदर से उनको जो नज़ारा दिखाई दिया वो लिटरली सभी के दिल दहला देने वाला था। जी हाँ, एस्केप हैच सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि एक वाटर टाइट एनक्लोजर होता है जिसके ऊपर बैठकर कोई भी व्यक्ति ऊपर से अपना ढक्कन बंद करके नीचे जा सकता है submarine के अंदर, बिना submarine को नुकसान पहुंचाए, बिना उसके अंदर बाढ़ वगैरह लेके आए। अगर ऐसे उसका ढक्कन खोल दिया तो सारा समुद्र का पानी उसके अंदर चला जाएगा और जो पूरी submarine है वो पानी से भर जाएगी। खैर, इस submarine के साथ उस टाइम पर एक्चुअल में क्या हुआ था ये चीज़ तो आज भी एक डिबेट का विषय है। इसके ऊपर बहुत सारे लोग अपनी अपनी अलग अलग राय देते हैं, but on the basis of proofs and evidence जो मुझे मिला, एक पर्टिकुलरली story तैयार की गई और वो story ऑफिशियली रशिया गवर्नमेंट ने भी पूरी दुनिया को बताई कि हाँ यही हुआ होगा, क्योंकि उसके पूरे एविडेंस हमारे पास थे और उन्हीं एविडेंस के बेसिस पर जो story बनी वो मैं आपको अब बताने वाला हूं। अब इसके अंदर क्या हुआ उसको समझने से पहले आपको यह समझना होगा कि आखिर ये submarine बनी कैसे हुई थी। Kursk नाम के submarine अंदर से टोटल 9 डिपार्टमेंट्स के अंदर डिवाइड की गई थी, मतलब कि 9 अलग अलग कैबिन्स बनाए गए थे जिनके अंदर अलग अलग क्रू मेंबर्स एक साथ रहकर अपना काम करते रहते। मतलब कि एक कंपार्टमेंट मान लीजिए मिसाइल्स का है, दूसरा इंजन का है, तीसरा खाने पीने का है, चौथा वॉशरूम वगैरह का, या फिर अंदर वो सोने वगैरह के लिए जो बंकर्स बनाए गए थे, अलग अलग 9 कंपार्टमेंट्स बनाए गए थे, 1 से लेकर 9 तक ये नंबर चल रहे थे। और कंपार्टमेंट नंबर 9 के अंदर ही मौजूद था दिमित्री क्लोस्निकोव नाम का ये सैनिक जो युद्धाभ्यास में उस टाइम पर Kursk नाम की submarine के ऊपर मौजूद था। असल में दिमित्री का पूरा परिवार ही नेवी से जुड़ा हुआ था, उसके पिताजी भी नेवी के अंदर थे, उसके दादाजी भी, उसके परदादा जी भी, सभी के सभी नेवी से जुड़े हुए थे। तो स्टार्टिंग से ही, बहुत छोटी उम्र से ही दिमित्री को ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा प्यार था नेवी से और उससे जुड़े हुए सभी कामों से, उसके उपकरणों से। तो बहुत छोटी उम्र में ही 1990s के अंदर ही दिमित्री ने नेवी में अप्लाई किया और उसका फाइनली एडमिशन हो चुका था Russian navy के अंदर। और फाइनली 1996 के आसपास उसे Kursk नाम की submarine के ऊपर ऑफिसर भी बनाया गया। और ये चीज़ ऑब्वियसली दिमित्री के लिए एक ड्रीम कम true वाली बात थी। सन 2000 के अप्रैल महीने में ही डिमिट्री की शादी हुई थी और जैसे ही शादी हुई उसके बाद सबसे पहला काम डिमिट्री ने यही किया कि वो अपने पत्नी के साथ ऑब्वियसली Kursk नाम की submarine के ऊपर आया, उसको इसका पूरा टूर दिलाने के लिए कि आखिर वो काम कहाँ पर करता है। और जैसे ये चीज़ उसकी पत्नी ने सुनी कि हाँ हम इस submarine के ऊपर जाने वाले हैं, उसकी पत्नी ओल्गा ने अपने साथ एक वीडियो कैमरा भी उठा लिया कि हाँ मैं इस पूरे टूर को फिल्माऊंगी, अंदर देखूंगी कि submarine के अंदर क्या क्या होता है और तुम काम कैसे करते हो। और इस पूरे टूर को डिमिट्री की पत्नी ओल्गा ने वीडियो कैमरा के अंदर फिल्माया। आप उसकी एक छोटी सी फुटेज देख लीजिए जिसके अंदर डिमिट्री अपने पत्नी को समझा रहा है कि ये चीज़ क्या है, वो कहाँ काम करता है, ये सारे उपकरण क्या है, किसका क्या काम है, वो सब कुछ उसके अंदर बता रहा है और काफ़ी काफ़ी ज़्यादा खुश नजर आ रहा है। So fast forward to twelfth of August 2000, यानी कि वो दिन जिस दिन इस Kursk नाम की submarine को अपने बाकी 32 और जहाज़ों के साथ वो युद्धाभ्यास शुरू करना था। सो सुबह सुबह एडमिरल पोपोव ने सभी के सभी नेवल अधिकारियों को ब्रीफ किया और उसके बाद सुबह सुबह तकरीबन साढ़े ग्यारह बजे के आसपास Kursk नाम की submarine जो कि अब पानी के लेवल से थोड़ा नीचे जा चुकी थी, अपनी पोजीशन ले चुकी थी, क्योंकि सामने अब उसको अपने दुश्मन जो भी इमेजिनरी जो दुश्मन सामने खड़े थे इन सभी के ऊपर फायर करना था। और साढ़े ग्यारह बजे के आसपास Kursk नाम की इस submarine का कैप्टन जिसने एडमिरल पोपोव के साथ रेडियो के ऊपर कॉन्टैक्ट किया और उसने कहा कि अब हम अपनी submarine से दो डर्ट्स यानी कि डमी टॉर्पीडोज को फायर करने वाले हैं सामने दुश्मनी जहाज़ों के ऊपर। जिसके बाद एडमिरल पोपोव ने इसकी हरी झंडी दी कि हाँ बिल्कुल तुम रेडी रहो और हम इस चीज़ के लिए बिल्कुल तैयार हैं, आप तुरंत अब फायर कर सकते हो। अब फायर करने के लिए जो इस कंपार्टमेंट जो बनाए गए थे उसमें जो एक नंबर कंपार्टमेंट था, मतलब कि सबसे सामने वाला जो जहां से submarine शुरू होती है, बिल्कुल वो वाला कंपार्टमेंट, उसी एक नंबर कंपार्टमेंट के अंदर ही सभी असली टॉर्पीडोज भी और सभी नकली टॉर्पीडोज भी उसी कंपार्टमेंट के अंदर रखे गए थे। और जैसे ही एडमिरल पोपोव ने हरी झंडी दी उस कैप्टन को, उस कैप्टन ने अपने इस क्रू मेंबर्स के स्टाफ को यानी कि डिमिट्री और उसके अलावा 113 लोग और भी सवार थे इस पूरी submarine के ऊपर उस टाइम पर युद्धाभ्यास में, यानी कि 114 लोगों को रेडियो के ऊपर बता दिया कि अब हम अपना युद्धाभ्यास शुरू करने वाले हैं और कंपार्टमेंट नंबर एक के अंदर जितने भी क्रू मेंबर हैं वो दो डमी टॉर्पीडोज को उठाकर सामने लोड कर दे और हम अब फायर के लिए तैयार हैं। जबकि उस टाइम पर डिमिट्री खुद कंपार्टमेंट नंबर सेवन के अंदर मौजूद था जो कि इंजन रूम होने वाला था इस पूरी submarine का। और जैसे ही वो अनाउंसमेंट डिमिट्री ने सुनी कैप्टन के द्वारा की गई थी, डिमिट्री भी अपनी पोजीशन ले चुका था, उसने सभी लेवल्स को सेट कर दिया, इंजन्स को प्रॉपर तरीके से जो उस टाइम पर होना चाहिए था एसओपी के थ्रू वो सारा कुछ सेट किया जा चुका था और डिमिट्री अब खुद रेडी था वो चीज़ फायर करवाने के लिए। उसने पहले ही एक साइड में मौजूद पाइप को पकड़ लिया ताकि जब भी वो टॉर्पीडो चलेगा यानी कि submarine से बाहर निकलेगा तो उसका झटका उसको ज़्यादा फील ना हो। और जैसे ही डिमिट्री ने अपना वो पाइप पकड़ा उसी टाइम पर उसको एक बहुत बहुत गहरा झटका लगा और एक बहुत बहुत तेज क्रैश करने की कोई साउंड सुनाई दी। अब जैसे ये साउंड डिमिट्री ने सुनी, डिमिट्री को लगा कि नहीं यहाँ कुछ दिक्कत हो सकती है। क्यों? क्योंकि उसने पहले भी काफी बार इस submarine से टॉर्पीडोज वगैरह फायर करते हुए देखे हैं, सुने हैं, बट ये आज जो टॉर्पीडो फायर किया गया था वो बिल्कुल बिल्कुल अलग है। ये झटका डिमिट्री के लिए इतना ज्यादा था कि डिमिट्री के हाथ से वो पाइप छूट गया और वो सीधा जाकर पीछे दीवार में लगा। ये सब कुछ बिल्कुल ऐसा था जैसे किसी ने आगे से submarine को बहुत जोर से धक्का दिया हो और submarine बहुत स्पीड में पीछे की तरफ जा रही हो। जी हाँ, असल में जो अभी अभी दो टॉर्पीडो फायर किए गए थे इस Kursk submarine से, ये दोनों के दोनों बिल्कुल नकली टॉर्पीडोज थे। इनके अंदर बेशक बारूद भरा गया था, लेकिन वो फटने वाला बारूद नहीं था, वो जस्ट इसको थ्रस्ट देने वाला था इन मिसाइल्स को, जो कि बाहर जाकर सीधा बस सामने दुश्मनी जहाज से टकराते और वहीं डिस्पोज हो जाते। बट जैसे ये दोनों टॉर्पीडोज फायर किए गए, उन्हीं सेक्शंस के पास असली टॉर्पीडोज भी रखे हुए थे और उनमें से एक असली टॉर्पीडो जो पता नहीं उस टाइम पर किस तरीके से खराब हो गया और इन दोनों नकली टॉर्पीडो से निकली हुई चिंगारी जैसे ही उस असली टॉर्पीडो के पास गई, उस असली टॉर्पीडो ने आग पकड़ ली और वो आग इतनी ज्यादा तेज थी कि सेकंडों के अंदर ही वो पूरा का पूरा टॉर्पीडो बजाय आगे जाने के बजाय कहीं पीछे जाने के वो पूरा का पूरा अंदर ही ब्लास्ट हो गया। अब क्योंकि ये Kursk नाम की submarine इतनी ज्यादा मजबूत थी, इसकी जब एडवर्टीजमेंट्स की गई थी उस टाइम पर भी सेना द्वारा बताया गया था कि इसके ऊपर किसी भी तरह के टॉर्पीडो का कोई असर नहीं पड़ने वाला, चाहे वो अंदर हो या फिर बाहर। अब ऑब्वियसली कोई असर नहीं पड़ा, बेशक असर नहीं पड़ा, वो असली टॉर्पीडो अंदर ही फट गया। सोचकर देखिए, एक पूरा का पूरा मिसाइल अंदर ही फट गया, लेकिन ये submarine अभी भी डूबी नहीं, इसके अंदर कहीं से भी पानी नहीं आ रहा था। बट उस टॉर्पीडो के फटने से अंदर आग लग चुकी थी और जैसे ही submarine के फर्स्ट कंपार्टमेंट के अंदर आग लगी, पूरी submarine के अंदर सभी सायरन्स बजने लग गए, सभी वार्निंग साइंस ऑन हो चुके थे। अब जैसे ये चीज़ 114 लोगों ने जो ऑन बोर्ड थे उस टाइम पर Kursk के अंदर, उन लोगों ने सुनी, वो सभी के सभी बहुत ज़्यादा परेशान, इधर उधर अफरा तफरी मच चुकी थी। और इसी अफरा तफरी के अंदर उनको समझाया गया था कि सबसे पहले तुम लोगों को ऐसी इमरजेंसी के अंदर क्या करना है। ऑब्वियसली जो व्यक्ति जहां पर है, जिस कंपार्टमेंट के अंदर वो काम कर रहा है, उस कंपार्टमेंट का उसको अपना दरवाजा बंद करना है। मतलब कि डिमिट्री अब सेवंथ कंपार्टमेंट के अंदर था, उसके दो दरवाजे थे, जो कि पहला तो छठे कंपार्टमेंट में खुल रहा था और दूसरी तरफ उसका दूसरा दरवाजा एट्थ कंपार्टमेंट में खुल रहा था। सबसे पहले डिमिट्री ने अपने बाकी सभी क्रू मेंबर्स को जो कि उस कंपार्टमेंट में मौजूद थे उन सभी को कहा कि, कि जल्दी से जल्दी जाके तुम वो वाला दरवाजा सील करो, मैं ये वाला सील करता हूं, ताकि अगर जहाज के अंदर, इस submarine के अंदर पानी आए भी तो हमारे कंपार्टमेंट में ना पहुंच पाए। अब स्टैंडर्ड ऑपरेशन प्रोसीजर के तहत डिमिट्री ने अपने दोनों दरवाजों को सील कर लिया और बाकी जितने भी क्रू मेंबर्स थे उन सभी ने एक एक करके अपने दरवाजों को सील कर लिया, क्योंकि वार्निंग साइंस बहुत जोर जोर से दिखा रहे थे कि हाँ, इस submarine के साथ अब कुछ भी हो सकता है। अब फर्स्ट कंपार्टमेंट के अंदर आग भयंकर रूप ले चुकी थी, उसके बराबर में ही मौजूद सेकंड कंपार्टमेंट, फिर अगला थर्ड, यहाँ तक अब धुआं पहुंचने लगा था। जो लोग वहां अंदर मौजूद फंसे हुए थे उन लोगों का बेशक अब दम घुटने लगा होगा, क्योंकि फर्स्ट कंपार्टमेंट की आग ने सभी दरवाजों को वहां कमजोर कर दिया था। अब बेशक कैप्टन अपने कैबिन के अंदर बैठकर पूरा जोर लगाकर उस हैंडल से इस पूरे submarine को किसी तरीके से ऊपर सरफेस पर लेकर जाने की कोशिश कर रहा था, बट पूरा जोर लगाने के बाद भी ये submarine अपनी लगभग पावर खो चुकी थी और वो अब सतह के ऊपर ऑब्वियसली नहीं आ सकती थी। जिसके बाद एकदम से ही सभी लोगों ने फील किया कि जहाज, ये submarine आगे से नीचे की तरफ झुक चुकी है और बहुत स्पीड से नीचे की तरफ जा रही है, समुद्र के अंदर जा रही है। अब जाते जाते ही इन सभी लोगों ने एक और बहुत बहुत बड़ा झटका फील किया। जी हाँ, जो आग फर्स्ट कंपार्टमेंट के अंदर लगी थी उस आग ने और भी जितने टॉर्पीडोज वहां पर रखे हुए थे असली वाले, उन टॉर्पीडोज के अंदर आग लगा दी। और जैसे उन टॉर्पीडोज ने, उन मिसाइल्स ने आग पकड़ी, वो अंदर ही ब्लास्ट हो गए, क्योंकि कहीं और जाने के लिए तो जगह नहीं थी। और जैसे वो ब्लास्ट हुए, आगे से पूरी की पूरी submarine फटके फ्लावर हो चुकी थी। मतलब आगे से इसका पूरा चिथड़े चिथड़े उड़ चुके थे। अब क्योंकि इतने सारे टॉर्पीडोज अंदर ब्लास्ट हुए थे, आग पहले लगी हुई थी और उसी ब्लास्ट की वजह से अंदर मौजूद जो फर्स्ट हाफ तक जो कंपार्टमेंट्स थे, यानी कि तकरीबन तकरीबन स्टार्टिंग के पांच कंपार्टमेंट्स, उनके अंदर जो लोग मौजूद थे वो एक ही झटके में उस ब्लास्ट से अपनी जान गंवा बैठे। बट यहाँ दिक्कत सिर्फ इस ब्लास्ट से अब नहीं होने वाली थी, क्योंकि आधे लोग जो भी बचे हुए थे बाकी के चार पांच कंपार्टमेंट्स के अंदर, उनके आगे जो अब लोहे की जो बहुत बड़ी बड़ी मोटी मोटी दीवारें थी submarine की, वो अब सारी फट चुकी थी, वो सारी अब निकल चुकी थी। अब जो सारा पानी था वो सारा का सारा इस submarine के अंदर अब दाखिल होने वाला था पूरे प्रेशर के साथ। क्यों? क्योंकि अब ये जहाज ऊपर से लेकर नीचे तकरीबन साढ़े तीन सौ फुट गहरे समुद्र के तल में पहुंच चुका था। और जैसे ये जहाज पहुंचा, अंदर मौजूद लोगों को एक भयंकर झटका भी लगा। इन लगातार हुए ब्लास्ट के अंदर बचने वाले सिर्फ चार ही कंपार्टमेंट्स थे, छठा, सातवां, आठवां और नौवां। बाकी के जो शुरू के पांच कंपार्टमेंट्स थे उनके अंदर जो लोग मौजूद थे वो एक ही झटके में या तो इस ब्लास्ट से मर गए या फिर इस ब्लास्ट की वजह से हुए इस पूरे दुर्घटना में उनको समुद्र में फेंक दिया गया, उनको चोटें लगी होगी और ऑब्वियसली वो तैरकर वापस ऊपर साढ़े तीन सौ फुट तक तो वो बिल्कुल भी नहीं तैर पाए होंगे और उनकी डूबने से मौत हो गई होगी। ये submarine जैसे नीचे जाकर तल पर बैठी और उसके बाद तकरीबन दो घंटों तक इस submarine के साथ क्या हुआ, ये आज भी एक डिबेट का विषय है। इसी के बारे में मैं बात कर रहा था कि क्यों लोग इसके बारे में अपने अलग अलग थ्योरीज बनाते हैं। बट जो हमें पता है वो मैं आपको बता दूं कि हाँ, इस submarine, बाकी बची हुई submarine के अंदर अभी भी लाइट्स थी। इस बाकी बची हुई submarine के अंदर एयर प्योरीफायर्स अभी भी काम कर रहे थे। बची हुई submarine के अंदर अभी भी पावर सोर्स मौजूद था। मतलब यह था कि जो अंदर लोग हैं वो किसी तरीके से सही से सांस ले पा रहे हैं, अंदर लाइट है, अंदर लोग भी अभी तक सेफ हैं, बट अंदर बहुत तेजी से आग फैलती जा रही है और उस आग लगने की वजह से जो केमिकल गैसेस रिलीज हो रही हैं वो भी बहुत तेजी से इस submarine के अंदर फैलती जा रही होगी। इन्हीं दो घंटों बाद दिमित्री और उसके जितने भी क्रू मेंबर सेवंथ कंपार्टमेंट के अंदर बैठे हुए वेट कर रहे थे कि उनको कब बचाया जाएगा, बट उनको तभी एक बहुत जोर की ठकठकाहट अपने छठे कंपार्टमेंट वाले दरवाजे के ऊपर सुनाई दी। आप सोच कर देखिए, मैंने आपको पहले बताया था, पहले छठा कंपार्टमेंट और सातवां कंपार्टमेंट, उनके बीच में एक दरवाजा, इमरजेंसी डोर, और फिर आठवां कंपार्टमेंट और उनके बीच में सात और आठ का दरवाजा।
अब छठे और सातवें के बीच में जो दरवाजा था उसके ऊपर बहुत जोर जोर से डिमिट्री को ऑब्वियसली एक खटखटाहट सुनाई दी। अब जैसी ये चीज़ सुनी, अब इमरजेंसी प्रोटोकॉल तो यही कहता है कि आप कितनी भी बड़ी इमरजेंसी में क्यों ना हो, आप ये दरवाजा नहीं खोलोगे। बट डिमिट्री ने जैसी वो ठकठकाहट सुनी, उसके मन में दया आई कि हाँ कोई हो सकता है छठे कंपार्टमेंट के अंदर अभी भी जिंदा हो और उसको मदद की जरूरत हो, तो क्यों ना हम उसे अपने कंपार्टमेंट में ले लें। डिमिट्री और उसके सभी साथी उठकर अपने उसी दरवाजे के पास गए। उन्होंने पूरा जोर लगाकर उस हैंडल को घुमाया और उस इमरजेंसी डोर को जैसे उन्होंने खोला, एक आदमी बहुत तेजी से सीधा आकर उस सेवन्थ कंपार्टमेंट में पड़ा, इंक्लूडिंग बहुत सारा पानी भी। जी हाँ, छठे कंपार्टमेंट के अंदर बहुत सारा पानी बहुत तेजी से भरता जा रहा था और इसके बाद बहुत जोर लगाकर सभी लोगों ने मिलकर उस दरवाजे को दोबारा से बंद किया। और ये चीज़ उन सभी के लिए अब चिंता का विषय बन चुकी थी कि छठे कंपार्टमेंट के अंदर बहुत तेजी से पानी भर रहा है। क्यों? क्योंकि उनको ये पता था कि अगर छठे में भर रहा है तो ये दरवाज़ा बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक ये दबाव नहीं झेल पाएगा और कभी ना कभी टूट कर ये पानी सेवन्थ कंपार्टमेंट के अंदर भी जरूर आएगा। डिमिट्री और उसके सभी साथियों ने अंदाज़ा लगाया कि अब सिर्फ हम ही बचे हैं इस submarine के सबसे आगे वाले हिस्से में और आगे कोई भी मौजूद नहीं है। जो भी जिंदा व्यक्ति मिलेंगे हमें इस submarine के पीछे वाले हिस्से में मिलेंगे, तो हमें भी उन सभी के साथ जाकर मिल जाना चाहिए। हमने दरवाज़ा यहाँ से सील कर दिया है, हमें तुरंत आठवें कंपार्टमेंट में जाना चाहिए और उसके बाद हम सभी को वहाँ से इकट्ठा करके नौवें कंपार्टमेंट में ले जाएंगे ताकि हमें टाइम मिल जाएगा रेस्क्यू करने का भी, क्योंकि वो ऊपर से हो सकता है हमको बचाने के लिए टाइम लग जाए। अब ऑब्वियसली जैसे ही चीज़ सभी क्रू मेंबर्स ने सुनी, उन्होंने जोर लगाकर सेवन्थ और एट्थ के बीच में जो दरवाज़ा था उसका हैंडल उठाया और सभी के सभी क्रू मेंबर अब आठवें कंपार्टमेंट में जाकर उन लोगों से मिले। आठ और सात वाले लोग मिलकर सीधा नौवें कंपार्टमेंट के अंदर अब जा चुके थे और नौ के अंदर अब सारे लोग मिलकर अब बैठ चुके थे और सोचने लगे कि आखिर अब आगे क्या करना है, उनको अब किस तरीके से बचाया जाएगा। अंदर बैठे बैठे ये लोग अभी डिस्कस कर ही रहे थे कि उनको बहुत जोर जोर से टक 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 की आवाज़ सुनाई दी और ये चीज़ उनके लिए बहुत बहुत ज़्यादा डरा देने वाली थी। क्यों? क्योंकि उनको पता था कि आखिर ये टक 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 की आवाज़ कहाँ से आ रही है। जी हाँ, सबसे पहले तो वो आग जिसने इस पूरे के पूरे ढांचे को बहुत ज़्यादा कमज़ोर कर दिया और दूसरा ये पानी साढ़े तीन सौ फीट की गहराई में सोच कर देखिए कितना पानी का प्रेशर होगा उस submarine के ऊपर। वो सारा प्रेशर अब submarine के इस एक्सटर्नल जो दीवार थी उनके ऊपर लग रहा था। अब क्योंकि पहले ही आग से कमजोर हो चुकी थी और इतने प्रेशर को वो झेल नहीं पा रही थी, तो एक एक करके जो भी नट बॉल्स वगैरह जो टांके वगैरह लगाए गए थे वो उखड़ने लगे। बहुत जोर जोर से वो नट उखड़ने की ठक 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 की आवाज़ आ रही थी अगले हिस्से से submarine के। और ये चीज़ वो लोग सभी समझ चुके थे कि submarine के जो ढांचा है वो धीरे धीरे कमज़ोर होता जा रहा है और पानी इसके ऊपर अपना दबाव लगा रहा है और पानी जल्दी ही नाइन्थ कंपार्टमेंट के अंदर भी आ जाएगा। जिसका मतलब साफ ये था कि जैसे ही छठे का पानी सातवें के अंदर आएगा, वो सातवें का दरवाज़ा तोड़ते हुए आठवें के अंदर आएगा और आठवें का दरवाज़ा तोड़ते हुए वो नौवें के अंदर घुस जाएगा। अंदर बैठे हुए नौवें कंपार्टमेंट में लोग डिस्कस कर रहे थे कि उनको किस तरीके से रेस्क्यू किया जाएगा। अब उनको ये भी उम्मीद थी कि या तो उनको रेस्क्यू किया जाए या फिर उनके पास दूसरा ऑप्शन यही है कि वो इस एस्केप हैच को खोलकर यहाँ से खुद बाहर निकल जाएं और किसी तरीके से साढ़े तीन सौ फीट की गहराई से सीधा ऊपर सतह तक जाएं तैरते हुए, लेकिन ये तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। साढ़े तीन सौ फीट की गहराई से ऊपर तक तैर कर जाना, वो भी इतने भारी समुद्री प्रेशर के ऊपर, बिल्कुल इम्पॉसिबल है, और वो भी बिना ऑक्सीजन के साथ, क्योंकि उनके पास कोई ऑक्सीजन सिलेंडर मौजूद ही नहीं था। सभी बाकी बचे हुए लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा भसड़ सी मच चुकी थी। ऑब्वियसली सभी बहुत ज़्यादा पैनिक कर रहे थे, लेकिन डिमिट्री उस टाइम पर भी बिल्कुल शांत, इतना शांत कि उसने अपनी डायरी में से एक पेज को फाड़ा, उसको डायरी के ऊपर रखकर उसके ऊपर कुछ कुछ लिखने लगा। और जी हाँ, उसने सबसे पहले डेट लिखी और बताया कि मैं और मेरे जैसे बाईस और लोग इस नौवें कंपार्टमेंट के अंदर फंसे हुए हैं और हम किसी तरीके से रेस्क्यू आने का वेट कर रहे हैं। अभी हम सब कुछ ठीक है, हमारे पास लाइट भी है, हमारे पास एयर प्योरीफायर काम कर रहा है, हमारे हमें सांस लेने में भी कोई दिक्कत नहीं हो रही। इसके बाद उसने लिखा कि हमने एस्केप हैच से भी बाहर निकलने की कोशिश करी, बट वो आइडिया हमारे लिए कामयाब नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हमारे पास वो सारे साधन ही नहीं है कि हम एस्केप हैच को खोलकर यहाँ से बाहर निकल सके submarine से और ऊपर सतह तक जा सकें। उसके आगे उसने टाइम भी लिखा कि ये चीज़ मैं कब लिख रहा हूँ, जिसके बाद उसने वो सारा कुछ लिख कर उस पेपर को फोल्ड करके अपने ऊपर वाली जेब में रखा और बाद में जस्ट वेट करने लगा कि आगे क्या होगा। और तकरीबन डेढ़ घंटे बाद इन सभी का जो डर था वो अब सच होने वाला था। जी हाँ, जो कंपार्टमेंट के अंदर लाइट्स चल रही थी वो एकदम से गायब हो गई। मतलब कंपार्टमेंट के अंदर जितने भी जनरेटर चल रहे थे, बैटरी चल रहे थे, पानी वहाँ तक पहुँच चुका था और उन वजह से ही जनरेटर्स और बैटरीज ने काम करना बंद कर दिया। और पिच ब्लैक डार्कनेस के अंदर ये बाईस प्लस बाईस प्लस एक डिमिट्री तेईस लोग मौजूद थे। और सोच कर देखिए आप उनके अंदर क्या हाल हो रहा होगा। एक कंपार्टमेंट जिसके अंदर वो फंसे हुए हैं submarine के, submarine ऊपर उठ नहीं सकती, वो तो बिल्कुल डेड हो चुकी है। समुद्र के अंदर वो साढ़े तीन सौ फीट की गहराई में और बिल्कुल डार्कनेस के अंदर, उनको पता है कि हमें जल्दी नहीं बचाया गया तो हमारी सभी की मौत निश्चित है। जिसके बाद डिमिट्री और उसके सभी साथी आपस में बात करने लगे, डिस्कस करने लगे कि अगर हमें टाइम से नहीं बचाया गया तो हमारे पास जाने के लिए कहीं और रास्ता ही नहीं है, हमें यहीं अपनी जान देनी पड़ेगी और यही हमारी अंतिम यात्रा भी होगी, हमें यहाँ से कोई बाहर भी नहीं निकाल कर लेकर जाने वाला। ये चीज़ सारी डिस्कस हो ही रही थी और तभी डिमिट्री ने वापस अपने अंधेरे के अंदर ही अपनी जेब के अंदर हाथ डाला और उस पेन और पेपर को दोबारा निकाला। पहले जो चीज़ उसने लिखी थी वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन हैंडराइटिंग के अंदर थी, पूरे ऑर्गेनाइज्ड तरीके से थी, लेकिन अब जो वो चीज़ लिख रहा था उसके हाथ कप कपा रहे होंगे और ऑब्वियसली वो बिना देखे लिख रहा था, अंधेरे के अंदर लिख रहा था। अब आप देख लीजिए उसकी हैंडराइटिंग एकदम से किस तरीके से चेंज हो गई लिखते लिखते। उसने लिखा कि लाइट जाते ही यहाँ पर पानी की बूंदें टिप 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 करके गिरना शुरू हो चुकी हैं। अब क्योंकि लाइट चली गई थी और अंदर ठंड की वजह से तापमान बहुत ज़्यादा जल्दी से नीचे गिरने लगा, हम सभी हाइपोथर्मिया का शिकार होने वाले हैं, हम सभी के हाथ कपकपा रहे हैं, एक दूसरे को पकड़ कर बैठे हुए हैं, एक दूसरे को गर्मी दे रहे हैं, बट वो भी कब तक दे देंगे, कभी ना कभी तो हमें यहाँ पर या तो मरना पड़ेगा या फिर बचाया जाएगा। उसने इसी नोट के अंदर लिखा कि मैं जो लिख रहा हूँ वो मुझे दिख भी नहीं रहा, I am writing blind. उसी नोट के अंदर उसने नीचे लिखा कि मुझे नहीं लग रहा अब मैं बच पाऊंगा या फिर हमारे साथ जितने और लोग मौजूद हैं वो बच पाएंगे।
क्योंकि किसी को भी अब उम्मीद ही नहीं है यहाँ से बाहर निकलने की। उसने बचे हुए बाकी के पेज के अंदर अपनी पत्नी के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने भाई बहनों के लिए सब कुछ लिखा, उन सभी को प्यार दिया और बाद में नीचे लिखा कि कोई भी अफसोस मत करना, मेरे जाने का कोई भी दुख मत जताना। साइड में नीचे बड़े बड़े अक्षरों के अंदर उसने क्लाशनिकोव लिखा। ये सारा कुछ चीज़ें लिखने के बाद वापस उसने उस पेपर को फोल्ड किया, अपने ऊपर वाली जेब में रखा और डिमिट्री और बाकी के बाईस लोग लिटरली अब मरने के लिए तैयार थे। वो वेट कर रहे थे कि कब ये पानी बहुत जल्दी से भर जाए, क्योंकि अब उनको बचने के कोई उम्मीद ही नहीं लग रही थी। ऑब्वियसली उनके पास कोई और इलाज ही नहीं था। ये चीज़ आज तक पता नहीं लग पाई कि डिमिट्री और उसके बाईस साथी आखिर कब मरे होंगे, उनके साथ कितनी देर तक वो बाद में बचे रहे और अंत में उनके साथ एक्चुअल में क्या हुआ, वो किस तरीके से मरे, किस तरीके से फड़फड़ाए होंगे अपनी ज़िंदगी को बचाने के लिए। बट एक्सपर्ट्स ने बताया कि तकरीबन इस हादसे के आठ घंटे बाद ये पूरी की पूरी submarine पानी से भर चुकी होगी। मतलब ये था कि मैक्सिमम मैक्सिमम ये लोग सिर्फ आठ घंटे ही उस कंपार्टमेंट के अंदर जिंदा रहे होंगे। अब यहाँ सबसे बड़ा सवाल बस यही था कि आखिर इसमें किसकी गलती थी और अगर ये गलती हुई तो इसको सुधारा क्यों नहीं गया। इसमें सबसे बड़ी गलती यहाँ पर मुझे लगी एडमिरल पॉपोव नाम के उसी इंचार्ज की, जो पूरा युद्धाभ्यास करवा रहा था सभी क्रू मेंबर्स के साथ मिलकर। क्यों? क्योंकि सबसे पहले तो उसने जैसे ही वो पहला धमाका सुना, ऊपर रिपोर्ट आ गई थी कि हाँ उनके साथ धमाका हुआ है, बट अभी भी वो रेडियो टच के अंदर थे, तो उसको लग रहा था कि हाँ रेडियो टच से ही सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा और वो इसको वापस सरफेस करवा देगा, बट ऐसा नहीं हुआ। जबकि जब एक submarine वापस नीचे जा रही थी तल की तरफ, तब उसे दूसरा धमाके की भी आवाज़ सुनाई दी और उस टाइम पर भी इस एडमिरल पॉपॉफ ने कुछ नहीं किया, लिटरली कुछ नहीं किया। दूसरी सबसे बड़ी गलती इस एडमिरल पॉपॉफ की कि उसने नीचे एक रेस्क्यू के लिए सबमर्सिबल तो भेजा, लेकिन उस सबमर्सिबल के अंदर बैठे क्रू मेंबर्स इतने ज़्यादा सक्षम नहीं थे कि वो उस एस्केप हैच को खोलकर उस submarine के अंदर दाखिल हो सके और अंदर बचे हुए लोगों को वापस बाहर निकाल सके और उनको ऊपर जिंदा बुला सके। बट उनसे वो एस्केप हैच खुला ही नहीं और वो लोग खाली हाथ वापस आ गए submarine को जस्ट देखकर। आने वाले कई दिनों तक अलग-अलग तरीके के सबमर्सिबल, अलग-अलग तरीके के क्रू मेंबर्स को नीचे भेजा गया इस एस्केप हैच को खोलने के लिए। क्यों? क्योंकि सिर्फ एकमात्र तरीका था इस एस्केप हैच के द्वारा ही इसको खोलकर नीचे submarine के अंदर प्रवेश करने का। बट किसी भी रशियन क्रू मेंबर से वो एस्केप हैच खुला ही नहीं। और ये चीज़ देखकर अलग-अलग देशों ने, अमेरिका ने, यूरोप में और भी काफ़ी सारे देशों ने अलग-अलग तरीके से अपनी मदद भेजने की कोशिश करी कि क्या अगर तुमसे अगर वो एस्केप हैच नहीं खुल रहा तो हम यहाँ से टीम भेज देते हैं, वो लोग जाकर एस्केप हैच को खोल देंगे और नीचे से अंदर अगर कोई व्यक्ति मौजूद होगा तो उसको बाहर निकाल लाएंगे। बट रशिया इन सभी हेल्प्स को मना करता रहा कि नहीं, हमें किसी की मदद की जरूरत नहीं है। और फाइनली नौ दिनों बाद नॉर्वे की मदद को रशिया ने एक्सेप्ट किया और नॉर्वे से टीम उठकर सीधा रशिया के इस Barents Sea के अंदर पहुंची अपने सबमर्सिबल के साथ, और वो लोग फाइनली साढ़े तीन सौ फीट नीचे गए उस एस्केप हैच को खोलने के लिए और अंदर मौजूद लोगों को देखने के लिए कि आखिर कोई जिंदा बचा है या नहीं। और जैसे ही नॉर्वेजियन टीम ने अपना पूरा दिमाग लगाकर, अपनी पूरी शक्ति लगाकर उस एस्केप हैच को खोला, सबसे पहले तो बहुत सारा पानी भी उससे बाहर निकला। अलग-अलग तरीके से वो पानी बहुत ज़्यादा सड़ चुका था।
खैर, उस पानी को जैसे तैसे चीरते हुए ये नॉर्वेजियन डाइवर सीधा उस submarine के अंदर गए। अंदर जाकर उन्होंने देखा कि हाँ, यहाँ तो बहुत सारी लाशें तैर रही हैं और उन लाशों को एक एक करके ऊपर उस एस्केप हैच से बाहर निकाला गया। और फाइनली जब इन तेईस लाशों को ऊपर ले जाया गया किनारे पर, किनारे पर जाकर इन सभी लाशों की चेक की गई, क्योंकि किसी की भी शक्ल पहचान में नहीं आ रही थी, सभी लाशें सड़ चुकी थी, सिर्फ कपड़े ही थे जिनके बदौलत उनको पहचाना जा सकता था, उनके रैंक्स को पहचाना जा सकता। क्यों? क्योंकि सभी क्रू मेंबर्स के अलग कपड़े थे, ऑफिसर के अलग कपड़े थे, कमांडर के अलग कपड़े थे। खैर, दिमित्री की जब लाश को देखा गया, उसकी वही कपड़े के ऊपर वाली जो जेब थी, शर्ट के ऊपर वाली जेब में से वो कागज़ मिला। उस कागज़ को जब खोल कर पढ़ा गया तो वहाँ खड़े लोगों की आंखों में लिटरली आंसू थे, जिसके बाद ही लोगों को असल में इस पूरी submarine के साथ क्या हुआ इसी नोट को पढ़कर पता लगा कि आखिर यहाँ अंदर क्या चल रहा था उस टाइम पर इस पूरे क्रू मेंबर्स के साथ, और उन लोगों ने अपनी मौत को किस तरीके से फेस किया होगा। सोच कर देखिए, आपको पता है कि आप जिस कमरे में मौजूद हैं ये कमरा धीरे धीरे पानी से भरता जा रहा है और आपको ये भी पता है कि आप इस कमरे से बाहर नहीं निकल सकते, पिच ब्लैक डार्कनेस है। आप उस टाइम पर क्या करेंगे? कितना ज़्यादा claustrophobic रहा होगा वो, धीरे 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 पानी बढ़कर उनके ऊपर आ रहा होगा। सोच कर देखिए उनके दिल के ऊपर क्या बीती होगी उस टाइम पर। खैर, रशियन सरकार ने इन पूरे ही Kursk के क्रू मेंबर्स को, यानी कि 117 के 17 लोगों को ऑनर ऑफ करेज से सम्मानित किया। मतलब कि ये रशिया के अंदर सबसे बड़ा दिया जाने वाला पुरस्कार है, कोई भी सरकारी पुरस्कार। इसके अलावा इन सभी क्रू मेंबर्स के परिवारों को आने वाले 10 सालों तक इनकी सैलरीज भी दी गई। इसके अलावा इन सभी परिवारों को कहा गया कि आप रशिया में किसी भी शहर के अंदर जाकर प्रॉपर्टी ले सकते हैं, घर खरीद सकते हैं और वो घर सारा आपको सरकार दिलवाएगी। इसके अलावा इन सभी के बच्चों को कॉलेज तक की पढ़ाई बिल्कुल फ्री करवाई जाएगी। ये पूरी story थी उस भयंकर एक्सीडेंट की जो बहुत बहुत ज़्यादा दिल दहला देने वाला था। आज भी ये चीज़ पूरी डिबेट का विषय है कि आखिर इतना कुछ हो गया और ऊपर से मदद क्यों नहीं भेजी रशिया ने, या फिर वो जो एडमिरल पॉपोव ऊपर खड़ा था इस पूरे युद्धाभ्यास का इंचार्ज, उसने कुछ एक्शन क्यों नहीं लिया, उसने कोई सडन प्लान क्यों नहीं तैयार किया, उसने क्यों नहीं कोशिश करी नीचे बचाने की उनको। खैर, ये सारे सवाल आज भी बरकरार हैं। आप मुझे बताइए कि आपको इस story के बारे में क्या कहना है और क्या आपको ऐसी ही claustrophobic stories पसंद हैं? अगर हाँ तो नीचे कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताएं, या फिर आप मुझसे मेरे इंस्टाग्राम के ऊपर आकर मुझसे बात भी कर सकते हैं। और वो जो नॉर्वेजियन डाइवर जब इस एस्केप हैच को खोलकर अंदर गए थे उसकी पूरी फुटेज मैं यहाँ तो नहीं लगा सकता, बट हाँ आप मेरे इंस्टाग्राम के ब्रॉडकास्ट चैनल में जाकर जरूर देख लें, मैंने वहाँ पर अपलोड कर दी है। ये मेरे इंस्टाग्राम आईडी, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आपके हाथ से फॉलो बटन जरूर क्लिक हो जाना चाहिए। खैर, पिछली वीडियो का शाउट आउट बुलेट राजा को and comment pick me to get a shout out in next video. मिलते हैं अगली वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।